क्या बात है भाई, आखिरकार मैं उस वाले टाउन में पहुँच गया जहाँ पे सबसे अमीर लोग रहते हैं हमारे मतलब पूरे minecraft वर्ल्ड के। और ये रहा भाई वो टाउन, मतलब अभी धीरे धीरे बन रहा है ये, और ये धीरे धीरे सिटी बन जाएगी। वो देखो वो ऊपर में कोई तो है। चलो खैर कोई बात नहीं, फ्लिक लग रहा है मुझे। और पहले मैं तुम्हें एक बात बता रहा हूँ, ये टाउन मेयर ने नहीं बनाया सिर्फ, ये टाउन बनाया मेयर, राहुल और फ्लिक ने, सबने मिलके। और भाई मैं गरीब जैसे जी रहा था कोई जंगल के बीच में। तो एक काम करते हैं भाई, अभी मैंने बहुत सारी चीजें इकट्ठा कर लिया हूँ, मेरे पास बहुत ज्यादा पैसा आ चुका है, लेकिन इनके सामने मुझे गरीब बनना है, क्योंकि भाई ये लोग सच में मेरे सामने अमीर है। और मेरा मेन मकसद तो कुछ और ही है भाई, मैं मॉर्फ कर सकता हूँ और बन सकता हूँ एक जायंट बड़ा सा स्टीव जो इन सबको डरा के रखेगा और इनसे मैं पैसे निकाल सकता हूँ। तो भाई चलते हैं इनके टाउन में पहले, और कुछ ज्यादा ही आगे आ गया मैं। ये देखो भाई यहाँ पर कंस्ट्रक्शन चालू है, और ये ये क्या है, पेट्रोल पंप या कोई कुछ तो है, वो देखो कोई तो जा रहा है वहां पर। चलो भाई चलते हैं। वैसे भी टाउन कुछ ज्यादा खाली है अभी तो, धीरे धीरे रेट बढ़ेंगे यहाँ पर। ओ भाई वो देखो वो रहा है फ्लिक, उससे बात करता हूँ भाई, लगता है कुछ ज्यादा अमीर हो चुका है। अरे फ्लिक कहाँ पर जा रहा है, रुक जा भाई।
मिनट, अरे तू कहाँ से आ गया?
भाई कहाँ से आ गया मतलब यार, मुझे मालूम चला यहाँ पे सबसे अमीर लोग रहते हैं और मेरे पास में भी थोड़ा बहुत पैसा है, तो मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे इन्वेस्ट करने का, या सोच रहा हूँ कुछ घर खरीद लो यहाँ पर तुम्हारे टाउन से।
अरे ये टाउन में तू नहीं खरीद सकता भाई, तू इतना गरीब है, तू कैसे खरीदेगा भाई? ये बहुत अमीर लोग की जगह है, इसलिए तो मैं यहाँ पे रहता हूँ। और मैं जा रहा था भाई दूध लेने, मुझे काम करने दे अपना, बहुत बिजी इंसान हूँ मैं।
भाई दूध लेने, भाई सब तो खाली है दुकान, कहाँ से दूध लेगा तू?
भाई दूध एकदम इनविजिबल है, एकदम अमीर लोग को दिखता है वो, तुझे नहीं दिख रहा है यहाँ पे?
भाई नहीं दिख रहा है, माफ कर दे भाई। मुझे पता है यहाँ पर अच्छा प्लॉट कौन सा है। भाई यहाँ का अकाउंटेंट कौन है और मेन सिटी का मेयर कौन है? वैसे मेयर ही होगा, पर वो है कहाँ पर मेयर अभी?
भाई मेयर तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन मैं तुझे दिखाता हूँ। ये देखिए जो विंड मिल है ना, ये हमारी पूरी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है मेरे घर की। ये देख मेरा घर है सामने में, इतना बड़ा सा पूरा अंबानी ऐसा है ना।
क्या बात है भाई, ये इतना बड़ा घर तेरा है?
हाँ भाई ये इतना बड़ा घर तो मेरा ही है, यहाँ पे अकेले रहता हूँ मैं।
क्या बात है भाई, कितने फ्लोर है? एक फ्लोर वो रहा, ये रहा दूसरा, तीसरा, चार फ्लोर है ना इसमें।
चार भाई अंडरग्राउंड भी है पूरा भाई, बंकर भी बना के रखा हूँ कि कभी हमारे ऊपर न्यूक्लियर वॉर हो गया तो मैं, मैं तो जिंदा बचूंगा ना।
क्या बात है भाई, ये लोग तो कुछ ज्यादा एडवांस निकल गए। खैर कोई बात नहीं, मुझे अपने मकसद से नहीं भटकना है। और और कौन रहता है फ्लिक यहाँ पर?
और यहाँ पे भाई राहुल रहता है, उसका कोई तो घर है यहाँ पे, छोटा मोटा ही होगा, मेरे से बड़ा थोड़ा ना होगा।
भाई बता मुझे भी कहाँ पर है राहुल का घर।
भाई एक मिनट देखते हैं, शायद ये वाला था। आजा इधर।
ठीक है ठीक है, ये रहा भाई, रोड वोड बना के रखे हो तुम लोगों ने तो भाई पूरा कॉन्क्रीट का।
अरे आजा, ये देख ये है राहुल का घर। और एक मिनट वो बाहर आ रहा है शायद।
क्या बात है भाई, इसका घर भी कुछ अलग सा लग रहा है मुझे अभी, थोड़ा गरीबों वाला, पर ठीक है भाई बहुत अच्छा घर है इसका भी। एक मिनट, कहाँ जा रहा है भाई वो?
अरे भाई ये अंधा है, देख इसने चश्मा पहना हुआ है।
अरे भाई ट्रैक्टर निकाल लिया इसने तो।
एक मिनट, ये रोड पे ट्रैक्टर क्यों चला रहा है, क्या हो गया?
अरे भाई राहुल रुक जा, तुझसे बात करना है हम लोग।
अरे यार दो गरीब लोग एक साथ क्या कर रहे हो भाई तुम लोग? और अरे भाई तुम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हो? और मुझे अपना काम करने दो भाई, मुझे अपने पैसे के लिए आगे बढ़ना पड़ेगा, तुम लोग काम करो अपना।
अरे डैश तुझे क्या लगता है ये पागल है क्या भाई, रोड पे खेती कर रहा है तो?
भाई मुझे लगता है भाई वो रोड पे खेती नहीं कर रहा, ट्रैक्टर बेचने जा रहा है अपना। भाई पैसे इतने हैं ना भाई, देख कितना मॉडर्न ट्रैक्टर है, कोई गरीबों वाला भी नहीं है। रुक जा भाई, इसको रोकता हूँ मैं।
भाई मॉडिफायर करा है इसने।
भाई रुक जा रुक जा।
अरे क्या हो गया, तू बीच में क्यों आ रहा है भाई, मर जाएगा। अरे क्या हुआ बता जल्दी।
अरे मुझे यहाँ पर एक घर खरीदना है, और कौन सा घर तेरा है या फ्लिक का या मेयर का या कुछ भी बताओ भाई मुझे, बस मुझे एक घर चाहिए यहाँ पर, और मेरे पास में कुछ एमरल्ड भी है।
अब देख तूने मेरा घर तो देख लिया और फ्लिक का घर भी देख लिया होगा, और ये जो दिख रहा है ना तुझे ट्री हाउस, ये मेयर का है।
भाई मेयर का ट्री हाउस और भाई कितना महँगा है वो?
अरे यार उसके लिए बहुत ज्यादा पैसे लगते हैं, उतने तो हम लोग के पास भी नहीं है। ये फ्लिक तो उससे भी ज्यादा गरीब हो जाएगा फिर।
बाप रे भाई इतना खतरनाक ट्री हाउस, वो तो अच्छा है भाई, ट्री हाउस मुझे बढ़िया दिख रहा है। लेकिन यार मुझे कोई ऐसा घर बताओ तुम्हारे टाउन पे जो यार थोड़ा बढ़िया हो और रहने लायक तो हो कम से कम।
और यार ये चीज बस तुझे फ्लिक बता सकता है।
बता बता फ्लिक, क्या बता सकता है तू?
अरे हाँ मेरे पास एक घर है, आजा। मैंने अपने नौकरों के लिए रखा था, लेकिन नौकर आज तक पाले ही नहीं, क्योंकि घर का सारा काम मैं अकेले ही करता हूँ भाई। अमीर आदमी हूँ ना, मेरे को अलग शौक है। अरे आजा भाई, जल्दी मेरे पीछे आजा।
और क्या भाई, और ये ट्री हाउस देखो कितना ज्यादा ऊपर है ट्री हाउस।
ये वाला घर है तेरे लिए, ये ये सामने।
भाई कौन सा वाला घर? एक मिनट भाई, ये तो ब्रिज है, चलो सामने चलते हैं, आजा मेरे पीछे।
बस कर बस कर भाई, आजा पीछे, वो तेरे लिए नहीं है, मजाक कर रहा था मैं, इधर आ।
भाई तो देख तो लूं मैं भाई, कभी तो खरीद पाऊंगा। भाई क्या लिखा है यहाँ पर?
नहीं नहीं वो भाई उसमें सिक्योरिटी है, वो ऐसे गरीब लोग नहीं घुस सकते उसके अंदर।
अरे और उसको देखने के लिए भी पैसे लगते हैं।
भाई ठीक है दे दूंगा वैसे, कोई बात नहीं भाई। यार मुझे रियल घर बताओ जहाँ पे मैं रह सकता हूँ, अभी किराया दे पाऊँ मैं।
आजा आजा, इसका किराया भी मत दे भाई, तू यहाँ पे रह सकता है, इधर आ, झोपड़ा है तेरे लिए।
भाई कितना बढ़िया पेड़ है, कौन सा झोपड़ा है भाई? ये क्या है यहाँ पे?
ये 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 एक विलेजर भी रह- हाँ तो इसके साथ रहना, इसको भी हमने यहाँ पे नौकरी दी है।
तो विलेजर रह रहा है।
ये मेरे घास काटता है भाई, इसी के साथ रह तू, और तुझे भी कोई ना कोई काम दूंगा मैं बाद में भाई, रेंट नहीं ले रहा हूँ तुझसे तो काम तो लूंगा ही ना।
भाई तुम लोग खुद गरीब होंगे, मेरे पास में बहुत पैसे है, मुझे कोई अच्छा घर बताओ। भाई ये कौन सा, ये पेड़ वेड़ में, पेड़ में कौन रह रहा है?
अच्छा वैसे तुझे रहना है तो तू ये वाले घर में रह सकता है, लेकिन यहाँ पे आत्मा रहती है भाई, यहाँ के पुराने विलेजर लोग मानते हैं कि यहाँ पे बहुत भयानक आत्मा है।
भाई लगता है फ्लिक पागल हो चुका है पैसों के नशे में। खैर कोई बात नहीं भाई, कितना किराया है इसका?
और यार इस घर का रेंट है चार गोल्ड हर रोज का।
भाई गोल्ड तो नहीं है भाई, एमरल्ड वगैरह पता ना कुछ।
और यार एक काम कर, इसके लिए तू हमें छह एमराल्ड दे दे बस हर रोज का।
ठीक है ठीक है, छह एमरल्ड, हाँ भाई रोज का ही दूंगा ना मैं तो। मेरे पास में बहुत सारे एमरल्ड रखे हुए हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः। और एक काम करो तुम दलाली के लिए एक एक और पकड़ो भाई, बहुत पैसे हैं मेरे पास में।
भाई उसके लिए तो, तो फ्लिक को दे भाई, ये ले।
ये कौन सी बात है, पैसा है तो भाई ये झोपड़ा क्यों खरीद रहा है?
ठीक है ठीक है, दोनों को एक ही दे दिया मैंने। अरे भाई तो ऐसी खरीद लिया, अभी मुझे पैसे और कमाने हैं तो भाई जा रहा हूँ मैं अपने घर में रहने के लिए। और ये क्या कर रहा है मेरे घर पे?
आजा मैं तुझे दिखाता हूँ।
रुक जा एक बार हम लोग देख लेते हैं भाई, तूने कुछ तोड़ दिया अंदर का, वो तो बाद में हिसाब भी लेना पड़ेगा ना।
भाई ये तो ज़्यादा ही कट्टरवादी लोग हैं, खैर कोई बात नहीं।
एक मिनट, ये क्या है भाई, यहाँ पे बंकर किसने बनाया, ये तो मुझे भी नहीं पता था।
भाई यहाँ पर बंकर बना हुआ है, यहाँ पर बेड है, भाई चल जाएगा यार, बहुत बढ़िया घर है ये तो। चलो भाई ये लोग तो चले गए अपने घर के तरफ यार, और कुछ ज्यादा ही अमीर हो चुके हैं ये लोग, तो इनको बताना पड़ेगा। और मेरा जो प्लान है ना अब सक्सेसफुल होगा, क्योंकि मुझे घर मिल चुका है। लेकिन मैं तुम लोगों को एक चीज बताना भूल गया हूँ, देखो ये ब्रीफ केस जिसमें बहुत सारे गोल्ड एमरल्ड सब कुछ है, लेकिन वो निकालूंगा नहीं मैं अभी। और मैं अभी स्टीव वगैरह बन सकता हूँ, लेकिन अभी नहीं बनूंगा भाई। मैं देखूंगा ये लोग करते क्या है, कोई बॉडीगार्ड है कि नहीं इनके। और रात भी हो चुकी है तो मैं जा रहा हूँ सोने के लिए। क्या बात है भाई, सुबह हो चुकी है और चलते हैं भाई इनकी तरफ। और मैं सोच रहा हूँ आज अपना घर अपग्रेड करूँ, क्योंकि मेरे पास में और भी पैसे रखे हुए हैं। ये तो मैंने जस्ट देखने के लिए लिया था कि इतने पैसे में क्या मिलता है यहाँ पर। तो मुझे चाहिए भाई वो वाला ट्री हाउस। मुझे पता है बहुत सारे फ्लोर है वहां पर, कुछ जुगाड़ करके अगर टॉप का फ्लोर मिल गया तो मेरा काम पूरा कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन एक मिनट, ये कब बना भाई? रातों रात यहाँ पर काम चालू है। रुक जाओ, फ्लिक को बुलाता हूँ मैं। और ये घर देखो यार, रातों रात काम चल रहा है यहाँ पर तो। अरे फ्लिक एक बात बता यार, कल हम आए थे यहाँ पर तो ये था नहीं, और रातों रात ही कैसे बन गया?
अरे भाई मैं इसमें पैसा दे रहा हूँ ना, तो ये तो जल्दी काम होगा ही ना। और देखना भी दो दिन के अंदर पूरी बिल्डिंग बन जाएगी यहाँ पे।
भाई ये देखो अभी रातों रात में यार इतना सारा बन गया है इसका पूरा स्ट्रक्चर, तो बिल्डिंग में बन जाएंगी। और ये देखो मजदूरों के रहने के लिए बना के रखे इन लोगों ने। भाई मेयर हमेशा की तरह खतरनाक निकला भाई, आज तो मिलके जाऊंगा उससे मैं।
और टॉप फ्लोर में चलते हैं। और टॉप फ्लोर तो वैसे यही है, मुझे लगता है और भी बड़ी बिल्डिंग बनेगी। ठीक है भाई, एक काम करता हूँ फ्लिक, मुझे एक बात बता, अगर मैं तुझे एक्स्ट्रा पैसा दूँ तो यार मुझे वो ट्री हाउस में रहने का मौका देगा तू?
क्या भाई? एक्स्ट्रा वैसा भाई ये तो मुझे राहुल से भी बात करनी पड़ेगी इस बारे में।
अरे तू रख लेना, तू मेयर का भाई राइट हैंड है।
देख यार ये बात राहुल को पता नहीं चलनी चाहिए, ये बस तेरे मेरे बीच की बात है, तो तू मुझे दे सकता है वैसे तो, फिर तू रह भी सकता है उसके अंदर अच्छे से।
भाई एक काम कर, ये चौबीस एमराल्ड पकड़ तू पूरे के पूरे।
चौबीस का? चलो भाई चल, इतना तो वैसे काफी है मेरे लिए, लेकिन भाई सुन, हर हफ्ते इसका मैं रेंट बढ़ाऊंगा, ये बात है।
ठीक है भाई, बस अगर तू तीन दिन में मुझे रहने देगा ना, बहुत है मेरे लिए, फिर तो मैं खरीद लूंगा कोई ना कोई घर यहाँ पर। तो मैं जा रहा हूँ भाई वहाँ पर शिफ्ट होने के लिए, और वो गरीब सा घर तू ही रख अपने पास में। अब वो मेरा हो चुका है और मैं टॉप फ्लोर में रहूंगा अब।
अरे जा भाई, तुझे जहाँ रहना वहां रह।
यार मैंने फ्लिक के साथ में पूरा सेटिंग कर लिया और मुझे मिल चुका है भाई ऊपर का फ्लोर, और मेरा काम हो चुका है। अब बारी है स्टीव बनने की, और अब देखो भाई इनसे कैसे पैसे लूटता हूँ मैं। तो एक काम करता हूँ, सबसे पहले ट्री हाउस में घुस के देखता हूँ, और जाने का रास्ता कहाँ से है भाई, सामने से होगा। और भाई ये क्या है, ये कोई बाथरूम बना हुआ है? नहीं, कुछ और ही होगा ये। तो इसके अंदर चलता हूँ। अच्छा अच्छा, बंकर में जाने का रास्ता है भाई, इधर बंकर ही बंकर बना के रखे हैं। मुझे लगता है कभी न्यूक्लियर वॉर हो सकता है यहाँ पर। खैर कोई बात नहीं, कुछ भी हो सकता है। तो ऊपर की तरफ चलता हूँ मैं, और ये भाई देखो कितना बड़ा सा ट्री हाउस है भाई। ये रहा इसका फर्स्ट फ्लोर, लेकिन ये सिर्फ बालकनी है शायद। हाँ भाई ये देखो, वहाँ पे कोई गाड़ी चला रहा है अपना, ये देखो फ्लिक को भाई, इतने से के लिए भी गाड़ी चला रहे हैं वो लोग। अच्छा पेट्रोल पंप में जा रहा है वो, और भाई वो उधर है राहुल। ठीक है मैं और ऊपर चलता हूँ। और भाई ये वाले फ्लोर में तो खेती चालू है। ठीक है भाई यहाँ पे मैं फार्मिंग कर सकता हूँ। वैसे मैंने ये वाला फ्लोर नहीं खरीदा, मेरा फ्लोर जो है मैं बताता हूँ तुम्हें। और ये रहा भाई टॉप का फ्लोर, लेकिन इससे भी ऊपर एक फ्लोर है जो मैंने खरीदा, थोड़ी पैसे की कमी थी ना। और यहाँ से तो सब कुछ दिख रहा है भाई, मेरा प्लान काम कर जाएगा। और ये रहा भाई सबसे ऊपर का फ्लोर। और देखो अब जो मैं बनने वाला हूँ ना, अब ये दिख रहा है आपको बाजू में दो स्टीव बन सकता हूँ मैं। यार बहुत ज्यादा पैसे देकर खरीदा मैंने ये दोनों स्टीव को, अगर आपको दिख रहे होंगे दोनों। वो जो मैसेज स्टीव है वो तो आखिरी में बनूंगा मैं, और वो जो वियर्ड स्टीव है वो बन के परेशान करना है और इनसे पैसे निकालना है। अब देखो भाई अपने आप ये लोग पैसे फेंकेंगे, क्योंकि इनके पास में डिफेंस के लिए ज्यादा कुछ है नहीं, सिर्फ बंकर बना के रखे। ओ भाई यहाँ पे रोड भी बन गई। और ये देखो कोई तो अपने घर में जा रहा है, फ्लिक अपने अपार्टमेंट में जा रहा है। भाई इसका अपार्टमेंट चार पांच फ्लोर का है, बस ये मुझे ना देख ले। और ये रहा भाई राहुल, पता नहीं भाई ये भी रोड बना रहा है उधर। ठीक है भाई ये लोग रोड का काम करते रहते हैं भाई अपना टाउन को अच्छा करने के लिए। यार रात होने वाली है तो सब लोग अपने घर में जा रहे हैं, यही सही समय है स्टीव बनने का। भाई रात हो चुकी है और ये दोनों पक्का सो चुके होंगे। तो एक काम करता हूँ मैं, पहले अपने ब्रीफकेस रख देता हूँ यहाँ पे कोई सेफ्टी के लिए, और बाकी सब तो मैंने लेके रखा जो मेरे काम का है। और चलते हैं भाई किसके घर पे पहले अटैक करना चाहिए। यार देखो फ्लिक के घर में अटैक करना बेवकूफी होगी, क्योंकि यार वो अभी टॉप वाले फ्लोर पे हुआ ना तो पकड़ लेगा मुझे, क्योंकि मेरा जो नॉर्मल स्टीव है वो इतना बड़ा नहीं है। तो एक काम करते हैं राहुल के घर में अटैक करते हैं, क्योंकि उसका घर दो ही फ्लोर का है, तो वो सोया भी होगा ऊपर वाले फ्लोर पे। तो चलते पहले भाई मुझे पता है इनके पास में कैमरास तो होंगे, क्योंकि इनके पास में इतने पैसे है। तो यार मैं इनके घर के पीछे वाले जंगल के साइड से आया हूँ, और यहाँ पे जंगल ही जंगल है। तो एक काम करता हूँ थोड़ा घूम के चलता हूँ। ये कंस्ट्रक्शन साइड में कोई नहीं है, अगर कोई नहीं होगा ना भाई तो मैं बच जाऊंगा, और मुझे लग भी नहीं रहा है कोई होगा। और मेयर का घर तो खाली है, क्योंकि इन्होंने बताया था मेयर गया है भाई कहीं पर, इनको भी नहीं पता कहाँ पर गया। तो ये रहा भाई राहुल का घर, और देखो शायद वहां पर सोया है वो। तो एक काम करता हूँ, यही सही समय स्टीव बनने का। और यहाँ पर पक्का कोई कैमरा भी नहीं होंगे, कैमरा होता है भाई घर के आगे, पीछे कौन लगाता है। तो भाई अब स्टीव बन रहा हूँ मैं, देखते हैं भाई कौन सा स्टीव बनता हूँ, कितना बड़ा स्टीव है। मैंने भी ट्राई नहीं किया, बस खरीद लिया था।
ओके भाई, ये देखो ये कैसा स्टीव है। भाई, मुझे तो पगला दिख रहा है, लेकिन भाई इसकी हाइट बहुत ज़्यादा है और मैं शायद पहुँच पाऊँगा वहाँ तक। क्या बात है, पहुँच जा रहा हूँ शायद मैं। ठीक है ठीक है, सही जगह पर हूँ मैं। ये देखो राहुल सोया हुआ है यहाँ पर। सिर्फ़ आईपीएल मत देखो, बल्कि अपनी ओपिनियन देखे, काफ़ी सारे प्राइजेस जीतो lotus three sixty five dot in पर। या बहुत सारे क्वेश्चंस रहेंगे, जैसे who will win the match who will win the toss जैसे 50 प्लस तरह के क्वेश्चन उसमें से अपना ओपिनियन बता के काफ़ी सारे प्राइजेस जीत सकते हो। लोटस 365 पे जाके रजिस्टर कीजिए और पाइए अपना 365 का बोनस। यहाँ आपको मिलते हैं one to one twenty four hours के कस्टमर सर्विस और यहाँ पर 10 मिलियन से भी ज़्यादा यूज़र्स खेलते हैं रेगुलर। यहाँ पर क्रिकेट के अलावा भी 200 से ज़्यादा क्वेश्चन है, जहाँ पर आप अपना ओपिनियन दे सकते हो और जीत सकते हो बहुत अच्छे प्राइजेस। नवाजुद्दीन सिद्दीकी, उर्वशी रौतेला, सुनील शेट्टी, काजल अग्रवाल जैसे बहुत सारे बड़े सेलिब्रिटीज इनके ब्रांड एम्बेसडर हैं। तो देर मत कीजिए, डायरेक्ट रजिस्टर कीजिए लोटस 365.in पर। तो एक काम करता हूँ, पहले तो मैं यहाँ पर टीएनटी लगाता हूँ, उठता है कि नहीं देखते हैं, जला के मुझे भागना है बस। ये फूट जाए बस, देखते क्या होता है। ओके भाई ये उठा ही नहीं अभी तक, इतना सब हो गया। भाई कौन से गहरी नींद पे सोया है भाई, लगता है सपने देख रहा है पैसों के। भाई इसको मालूम तो चलना चाहिए ना स्टीव आया था। भाई मेरे पास एक ही ऑप्शन बचा है, मुझे ऐसा छोड़ना पड़ेगा यहाँ पर। यहाँ पर एक और फेंक देता हूँ। ठीक है भाई, इसके बाजू में रहेगा स्टीव का हेड और इसने उठा लिया है। ओ इसके हाथ में स्टीव की मुंडी है। भाई क्या बात है। अब भाई इसको डर लगने वाला है और ये पैसे देगा मुझे, क्योंकि मैं ही बताने वाला हूँ क्या हुआ है। और यहाँ पर एक काम करता हूँ, उस साइड तो मर जाएगा, तो इस साइड में पूरी टीएनटी लगा देता हूँ। भाई घर भी तो फूटना चाहिए ना इसका। ठीक है, पाँच काफी पाँच काफी होंगे यार, पाँच बहुत ज्यादा भी होते हैं। चलो भाई मैं भाग रहा हूँ, भाई मैं ना मर जाऊँ बस। ओके भाई पूरे टीएनटी फूट चुके हैं यार, अभी तक उठा नहीं है, ये उठ जाना चाहिए था, इसको भागता हूँ। अरे भाई ये उठ गया, रुक जाओ मुझे भागना पड़ेगा।
अरे भाई एक मिनट, ये कौन है इतना बड़ा स्टीव और मेरे हाथ में मुंडी किसकी है? अरे मेरा घर कौन फोड़ा है? अरे यार भाई ये क्या है इतना बड़ा? भाई मैं नहीं जा रहा इसके पास, मैं अभी बुला रहा हूँ फ्लिक को। बे फ्लिक कहाँ पे तू, जल्दी आ। और यार एक काम करता हूँ भाई, डैश को भी बुला लेता हूँ भाई, हेल्प हो जाएगी। और पर वो पता नहीं एकदम कोने में रहता है, उसको लेके आता हूँ जल्दी से।
यार ये पता नहीं स्टीव और मुझे उठाने गया है और मैं तो हुई नहीं। तो एक काम करता हूँ भाई, मेरे पास प्लान भी अच्छा है, राहुल के लिए मैं वो कोने वाले घर में हूँ और फ्लिक के लिए मैं ऊपर बैठा हुआ हूँ, तो अच्छा है मैं बच जाऊँगा। तो एक काम करता हूँ भाई, इस जंगल के पीछे तो आ चुका हूँ मैं, पानी में जाके बदल जाता हूँ मैं डैश में। असली रूप में आऊँगा ना भाई तो कोई पकड़ नहीं पाएगा। ठीक है मैं डैश बन ही रहा होगा भाई, शायद बन चुका हूँ मैं। ठीक है अब भागने का समय आ चुका है और भाई मेरा प्लान सक्सेसफुल हुआ है, राहुल को डरा दिया मैंने। अब भाई उसकी बात कोई मानने भी नहीं वाला है। ठीक है भाई तैयार के मुझे बस जाना है अपने ट्री हाउस की तरफ, क्योंकि यार ट्री हाउस मेरा आगे की तरफ ही है। अच्छा भाई इधर इतनी बढ़िया नदी है इनके विलेज में। ठीक है भाई ये पूरी नदी को पार करके पहुँच चुका हूँ आखिरकार में। भाई ऐसे भागना पड़ता है भाई, इतना खतरनाक प्लान बना के रखा था मैंने। ठीक है मैं पहुँच चुका हूँ, देखो मेरा ट्री हाउस वो रहा और पूरा घूम के आना पड़ रहा है मुझे। और भाई सुबह भी हो चुकी है क्योंकि अभी अभी सुबह हुई है। तो वो दोनों देखो भाई कुछ बातें भी कर रहे हैं।
अरे यार फ्लिक, कल रात को पता नहीं कौन सा इतना बड़ा स्टीव आ गया था और देख उसकी ये दो मुंडी भी फेंक के गया हो और मेरा घर पूरा तोड़ दिया उसने। और डैश तू कहाँ पे था भाई?
भाई मैं अपने ट्री हाउस में यार, अभी अभी ट्री हाउस खरीदा हूँ मैंने फ्लिक को बोलकर।
ये सब क्या बातें कर रहे हो तुम लोग भाई, पागल हो गया क्या भाई? ये नशे में था शायद रात को, पता नहीं कुछ भी देखता है। ऐसा कैसे हो सकता है कोई स्टीव आ जाएगा तेरे पास?
अरे यार मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ भाई, मैं अच्छे से सो रहा था, फिर पता नहीं कोई तो बॉम्ब वॉम्ब फटा, फिर जैसे मैंने बाहर देखा तो इतना बड़ा स्टीव था। और मैंने तुम दोनों को भी भाई बहुत देर तक मैं तुमको बुलाते रहा, पर लेकिन तुम लोग आए नहीं।
भाई कल रात को बारिश हो रही थी ना तो आवाज नहीं आ रही थी और मैं तो एकदम ऊपर रहता हूँ भाई, मैं कैसे देख पाऊँगा।
अरे भाई तूने ये कहाँ से मुंडी, कहीं से ही मुंडी लाके बस कुछ भी झूठ झूठ कहानी बना दे रहा भाई, इसका कोई मतलब हुआ क्या? कुछ भी बोलता है।
अरे भाई मैं कहानी क्यों बनाऊंगा भाई, असलियत तो मैंने देखा था।
भाई उसका सर तो फेंक मुझे, मैं देखता हूँ पहले।
ये ले भाई तू भी देख ले इसका सर, मेरे को तो लग रहा है नकली है, पता नहीं मैंने कुछ लोगों को मारा था उसी का मुंडी ला लिया होगा इसने।
भाई लेकिन एक बात है, ये जो सर है ना, इसके पहले भी यार कुछ लोगों को परेशान करता था ये स्टीव आकर। भाई मुझे लगता है वो जो स्टीव है ना अब तुम्हें परेशान करना है और मुझे भी। भाई मैं बॉडीगार्ड की नौकरी कर सकता हूँ अगर तुम लोग मुझे अच्छे पैसे दो तो।
जा जा ये वाली मेरी एटीवी लेके चले जा तू।
भाई ये देखो, ये फ्लिक मान नहीं रहा है। अगर तू चाहे तो मैं तेरा घर भी बचा सकता हूँ और तेरे पैसे भी। भाई वो पैसे चुराने आया था।
अरे यार देख यार अब मैं तेरी बात मानने वाला हूँ, और यार तू ही है जो मेरी बात मान रहा है, और ये फ्लिक तो ऐसे मेरी बात नहीं मान रहा। और एक काम कर, ये ले तू गोल्ड रख, और भाई तू मेरी जो हेल्प कर सकता है कर दे बस।
ठीक है ठीक है, तू सो जा आराम से, मैं इधर बॉडीगार्ड बन के रेडी रहूंगा, पर मैं तेरे घर के आसपास रहूंगा, फ्लिक के घर के आसपास नहीं भाई। वो देखेंगे भाई क्या करना है।
अरे मुझे वैसे जरूरत भी नहीं है भाई, मैं तो खुद ही तैयार हूँ।
ठीक है भाई रेडी रहे, तुझे विश्वास नहीं हो रहा है। मैं तो जा रहा हूँ भाई अपने घर पे, जैसी रात होगी भाई मैं आ जाता हूँ इनका काम करने के लिए, मतलब राहुल का काम करने के लिए। इतने पैसे दिया है, क्या बात है भाई, मेरा प्लान सक्सेसफुल हो चुका है और मुझे छह गोल्ड के ब्लॉक मिल चुके हैं फ्री में। भाई डर से पैसे निकालना भाई ज्यादा आसान है। तो एक काम करते हैं, रात होने का इंतजार करते हैं और राहुल का बॉडीगार्ड थोड़ी देर के लिए बनूंगा मैं, लेकिन उसके बाद में भाई फ्लिक को इतना गंदा परेशान करने वाला हूँ भाई, डर जाएगा वो। मुझे लगा था वो भी पैसे दे देगा भाई, उसको परेशान करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन भाई अब मुझे मालूम चल चुका है मैं स्टीव बनना ही पड़ेगा मुझे, और वो स्टीव कुछ ज्यादा ही खतरनाक है। और भाई चलते हैं अब राहुल के घर में बॉडीगार्ड की नौकरी करने के लिए। वो देखो भाई अपना घर ठीक कर रहा है वो। चलो यार राहुल के घर पे आ चुका हूँ, इसको बता देता हूँ भाई मैं ऐसे घर पे हूँ। राहुल तो सो जा आराम से, मैं बॉडीगार्ड की नौकरी करने आ चुका हूँ। बस हर हफ्ते तुझे लगेंगे छह गोल्ड के ब्लॉक।
जो चाहिए रख ले बस भाई, बस मेरा एक काम कर दे, इस जगह को पूरा ठीक कर देना, ठीक है?
ठीक है ठीक है, रात भर में ठीक कर दूंगा।
मैं और दे दूंगा पैसे।
ठीक है ठीक है, रात भर में ठीक कर दूंगा और तू अपना सो जा आराम से। तो चलो भाई यहाँ पर मैं लगा देता हूँ पूरे के पूरे ब्लॉक। भाई थोड़े से गलत लग गए, खैर कोई बात नहीं, यहाँ पर जितने बच्चे ब्लॉक है वो लगा देता हूँ, मेरे पास ज़्यादा ब्लॉक तो है नहीं और मैं पिकेक्स भी नहीं लेके आया हूँ, बताओ। तो इतना तो मैंने इसका घर ठीक कर दिया। अब यहाँ पर कांच लगाना है मुझे और इसका घर पूरा अच्छा बन जाएगा। तो इसका घर ठीक ठाक बना दिया मैंने। अब ये नीचे से भाई इसको भी ठीक करना है, लेकिन बाद में करूंगा मैं, अभी मेरे पास में उतने ब्लॉक नहीं है। अब मुझे भाई यहाँ पर खड़े रहना थोड़ी देर के लिए और फ्लिक के ऊपर नजर रखना भाई क्या कर रहा है वो, क्योंकि राहुल तो सोया हुआ है, क्योंकि उसको भरोसा है भाई मैं उसको बचा लूंगा या मैं उसको जगा दूंगा। और वो रहा भाई फ्लिक का घर। अब मुझे नहीं पता भाई कौन से फ्लोर पे सोया है, वैसे तो ऊपर वाले फ्लोर पे होगा। और यार मुझे ये नहीं पता यहाँ के हिडन कैमरास कहाँ पर है। तो एक काम करता हूँ, चुपचाप यहाँ पर खड़ा रहता हूँ जैसे बॉडीगार्ड बन के, और थोड़ी देर बाद भाई मैं अंदर जाऊंगा और वहां से जो थोड़ी सी जगह बची हुई थी भाई घूम के जाना है मुझे फ्लिक के घर पर। तो थोड़ी देर खड़े रहते हैं। ठीक है यार, बहुत देर तक मैं खड़ा रह चुका हूँ यहाँ पर, और चलते हैं थोड़ा ऐसे एक्टिंग करने के लिए। और यहाँ से मैं चलता हूँ नीचे की तरफ, यहाँ पे मैं जगह छोड़ा थोड़ी बहुत, और कैमरा की नजर में पक्का नहीं आने वाला हूँ मैं, क्योंकि यहाँ पर किसी का घर ही नहीं है। अगर ये घर होता तो मैं फंस जाता बिल्कुल। तो मुझे बस वहां पर जाना है घूम कर, तो भाई थोड़ा पानी से होके जाना पड़ेगा मुझे। और अब बारी है मैसिव स्टीव बनने की, क्योंकि और कोई स्टीव बनूंगा तो जंगल से जा नहीं पाऊंगा, लेकिन मैसिव स्टीव भाई सब कुछ तोड़ते हुए निकलता है। जब मैंने इसको खरीदा था ना तब मुझे मालूम चला था। तो ये कुछ देर के लिए बन सकता हूँ मैं, और दिन होने में ज्यादा टाइम नहीं है। और ये क्या बन गया मैं भाई, ये तो कुछ ज्यादा ही खतरनाक है। और ये ऊपर में इतना बड़ा स्टीव कौन है जिसकी इतनी बड़ी मुंडी है? खैर कोई बात नहीं, यहाँ पर बहुत सारे स्टीव है, मेरे हाथ भी स्टीव से बने हुए हैं भाई, मैं पूरा स्टीव से बना हुआ हूँ। क्या बात है भाई, चल के देखते हैं। मुझे पता है तोड़ते हुए निकलता है। ओ भाई ये सब कुछ तोड़ते हुए निकल रही है, देखो क्या बात है। तो फ्लिक के घर में इजीली पहुंच जाऊंगा मैं, और वो टॉप फ्लोर पे है तो टॉप फ्लोर पे पहुंच जाऊंगा मैं। और ये रहा भाई फ्लिक यहाँ पर सोया हुआ है, तो मुझे थोड़ा और ऊपर जाना पड़ेगा, लेकिन नहीं भाई मैं जा नहीं सकता हूँ, मैं सब तोड़ते हुए निकलूंगा। तो मैं एक ही काम कर सकता हूँ, यहाँ से बजूका मारता हूँ उसको। ठीक है, ओ भाई इसका घर तो कुछ ज्यादा ही टूट गया।
अरे अरे भाई ये क्या हो रहा है इधर? अबे ये कौन राक्षस?
भाई लगता है देख लिया इसने।
भागो, क्या है ये, कौन सा राक्षस है?
भाई ये क्या, भाई इसने देख लिया मुझे, लेकिन भाग क्यों रहा है मुझसे? भाई अटैक करना चाहिए, काम करते एक और बाजू का मारते उसके घर पे। भाई रिलोड करना पड़ेगा मुझे। और ये कहाँ पर गया? ओ यहाँ पर खड़ा है वो।
अभी भी ये क्या, मैं जिंदा कैसे बच गया? भागो। अरे राहुल, हेलो हेलो भाई, राहुल का, अरे इसको उठाना पड़ेगा भाई, ये कौन सा राक्षस है?
ठीक है भाई एक और बार रिलोड करता हूँ, ये मेरे पीछे तो नहीं आएगा। भाई वो कहाँ भाग रहा है, रुक जाओ, काम करता हूँ जमीन पे मार देता हूँ।
अरे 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 भाई बच गया मैं भाई, पूरा ही तो रोड तोड़ रहा है यार हमारे एरिया का भाई, पूरा टाउन खराब हो जाएगा। राहुल उठ जल्दी।
भाई मुझे भागना पड़ेगा और एक काम करता हूँ घूम के उस तरफ पहुंचता हूँ।
ओह भाई क्या हो गया, क्यों इतनी रात को परेशान कर रहा है यार?
अरे इधर आ, इधर आ भाई, रोड टूट गया हमारा, इधर माहौल मचाया किसी ने।
भाई कौन कर रहा है ये सब?
अरे इधर आ मेरे साथ, उधर उधर कोई भाग रहा है, जल्दी आ मेरे पास।
भाई कोई तो दिख रहा है एकदम दूर में।
गाड़ी निकाल, गाड़ी निकाल भाई, चाबी ढूंढ।
रुक रुक भाई ये ले, बैठ इधर, चाबी मेरे पास है, बैठ मेरे ट्रैक्टर में।
अरे भाई चाबी कहाँ है?
भाई वो दोनों वहां से आ रहे हैं, देखो ट्रैक्टर में बैठ के आ रहे हैं।
अरे यार ट्रैक्टर में तो एक ही बैठ सकता है, अब क्या करेंगे?
अरे ठीक है तो तू जाना आगे।
यार ये दोनों आ ही रहे इधर, तो एक काम करता हूँ भाई, यहाँ पर मुझे बनना पड़ेगा यार डैश, वापिस इंसान नहीं बनाना भाई तो मैं पकड़ा जाऊंगा। ठीक है भाई क्या बात है, डैश बनी रहा हूँ मैं। और भाई यहाँ से मुझे गोल घूम के आना पड़ेगा उस तरफ से, भाई मैं पकड़ा नहीं जाना चाहता हूँ बस। तो ठीक है भाई वो रास्ता वहीं पे छूट चुका है, तो वो लोग सोचेंगे यार वो स्टीव गया कहाँ पर। और फ्लिक और राहुल ने अपनी आंखों से देखे भाई उसको बहुत ज्यादा लंबा था वो।
अरे यार फ्लिक तूने ऐसा क्या देख लिया था?
अरे मैंने कुछ नहीं देखा यार, एक काम करते हैं, अकेले नहीं जाते उधर, डैश को बुला, डैश किधर है?
हाँ यार वैसे भी मेरा ट्रैक्टर बहुत ज्यादा स्लो है। और एक मिनट, ये डैश तो मेरे घर पे काम कर रहा होगा भाई, उसको आवाज नहीं आई क्या?
एक मिनट, हाँ यार वो लेकिन कहाँ है वो तो?
चल चल मेरे घर पे चल जल्दी से।
नहीं भाई डैश इधर कहीं नहीं है।
भाई ये लोग आने वाले हैं, बहाना बनाना पड़ेगा मुझे।
भाई रुक जा एक मिनट, अंदर भी है, आ इधर ग्राउंड वाले फ्लोर में।
अरे भाई क्या हुआ, क्या हुआ भाई, आवाज़ें क्यों आ रही है तुम्हारी इतनी?
अरे अंदर भाई, एक मिनट, तू है किधर?
अरे भाई तू काम ही कर रहा है क्या यहीं पे?
भाई और क्या, मुझे पैसे दिया था भाई, पैसों से काम करूंगा मैं।
अरे तू है किधर लेकिन?
भाई घर के नीचे में, हाँ और क्या भाई।
अच्छा इधर बैठा है। इधर क्या कर रहा है भाई? बाहर हमारे ऊपर अटैक हो गया तो इधर टाइम पास कर रहा है।
भाई मुझे कोई आवाज़ नहीं आई।
क्या बात कर रहा है यार?
इधर आ, पूरा बम फूटा है भाई, मेरा घर फोड़ डाले।
अरे मैं गाने सुन रहा था। चलो ठीक है भाई, इसका राहुल का घर भी बन चुका है। भाई बता बता क्या हुआ है। ओ भाई ये क्या है, यहाँ पे तो अटैक हुआ था।
अरे और देखना उसका घर भी किसी ने फोड़ दिया शायद।
भाई घर नहीं, इसका तो पूरा अपार्टमेंट है भाई, इतना खतरनाक अपार्टमेंट कहाँ से फूटा है? ओ भाई पूरा अपार्टमेंट पूरा खत्म हो चुका है। और ये तो गया भाई, इसको बनाने में तो बहुत समय लग जाएगा। भाई ऊपर के भी फ्लोर खत्म हुए हैं, लेकिन ये किया किसने और ये सब क्या है, ये रोड किसने बनाया है?
अरे वही स्टीव यहाँ से भागा यार, उसने रोड बना दिया, पता नहीं कैसे भागते भागते।
भाई कौन सा स्टीव देखा लेकिन तूने इस बार?
अरे पता नहीं यार भाई, एक स्टीव था, उसके ऊपर स्टीव था, और उसके ऊपर और सौ स्टीव थे, और उसके ऊपर एक सबसे बड़ा स्टीव था भाई। पता नहीं क्या देख लिया मैंने, मुझे भी नहीं पता, लेकिन इधर आओ यार, इसको फॉलो करते हैं हम लोग।
ओ भाई ये क्या बना दिया, चल चल जल्दी चल भाई, उसको पकड़ना है।
एक मिनट यार, यहाँ तो गायब हो गया,
भाई
यार ये रोड कहाँ तक जा रही है?
यहाँ से कहाँ गया? खत्म हो गया भाई रोड।
भाई गायब कहाँ से हुआ? रोड खत्म हो गया भाई, फ्री में रोड बना के चले गया वो। लेकिन भाई ये सब क्या देख लिया तुमने यार, ये तो गलत हुआ, तूने हमारी बात नहीं माना। अगर तू मेरी बात मानता इतना नुकसान नहीं होता तेरे घर का भाई।
अरे ठीक है यार, कल से तू भाई मेरे यहाँ भी काम करना चालू कर, ये ले।
भाई कितने हैं, रुक जा देख लेता हूँ मैं। भाई सोलह एमराल्ड के ब्लॉक, क्या बात है भाई, इतने पैसे में एक हफ्ते के लिए काम करूंगा मैं, उसके बाद मैं और बॉडीगार्ड लेके आऊंगा और तू बच जाएगा।
ठीक है फिर देखते हैं भाई आगे, लेकिन यार मुझे घर बनाना पड़ेगा अभी, कुछ विलेजर को बंदी बनाते हैं, चल फिर।
चलो चलो
और यार ये फ्लिक अब जाके लाइन में आ गया भाई, ये पहले मेरी बात नहीं मान रहा था, देखा डैश।
भाई, अगर पहले बात मानता तो इतना नुकसान नहीं होता और मेरा इतना फायदा नहीं होता। खैर कोई बात नहीं, इसकी भी घर की भाई रखवाली कर लूंगा मैं, और बॉडीगार्ड हायर करने पड़ेगा मुझे कुछ और। यार तुमने जो पैसे दिए थे ना उससे मैंने खरीद लिया मशीन गन, ठीक है, मतलब ये मिनी गन मशीन गन जो भी बोलो इसको। और ये लो भाई बुलेट्स, अरे वेस्ट मत कर भाई, बहुत महंगा है। और ये पकड़ तू, और तू ये पकड़।
अरे महँगा है तो क्या हुआ भाई, मैं भी तो अमीर हूँ।
अब तू अमीर नहीं रहा भाई, अब तू गरीब होने वाला है, क्योंकि वो स्टीव अटैक करेगा।
पर लेकिन ये गन्स कहाँ से लेके आया तू?
भाई अभी मैं गया था ना रात को, अभी मार्केट से लेके आया हूँ मैं गन। और भाई रात को अटैक कभी भी हो सकता है हमारे ऊपर। मुझे नहीं लगता भाई वो लोग दिन में आने वाले हैं, मतलब जो भी स्टीव है, तूने अलग स्टीव देखा है और ये फ्लिक ने अलग स्टीव देखा है। यार इसी घर की तो कुछ ज्यादा ही गंदी हालत हो चुकी है। लेकिन एक सेकंड, ये बॉस बार आया था अभी।
एक मिनट, कहाँ गया वो लेकिन?
अबे वो अबे वो पेट्रोल पंप के पीछे जल्दी आओ।
भाई रुक जाओ, पेट्रोल पंप के पीछे है, रुक जाओ, उसको आने दे, तू क्यों अटैक करने जा रहा है? यार कहाँ पर गया वो तो देखो। ओ, ये क्या है भाई,
अरे ये
भाई वो तो छत पे चढ़ गया।
तुम में से किसने, फ्लिक ने देखा था ये?
यही देखा था मैंने।
भाई गए तुम लोग। भाई ये, ये क्या कर रहा
अरे अरे
अबे कूद क्यों रहा है?
है भाई?
अरे क्या है?
पेट्रोल पंप फोड़ देगा ये पूरा। नहीं भाई, भाई मारना चालू करो उसको।
भाई मारो उसको, मारो मारो।
अरे अरे ये क्या है?
अरे अरे ये क्या हो रहा है?
ये कहाँ से स्टीव आए थे सारे? भाई ये तो बहुत, भाई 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 ये तो बहुत ताकतवर है।
ये तो स्टीव लॉन्च हो रहे हैं।
रुक जा, मारो भाई इसको, जिंदा मत छोड़ो। रुक जाओ, मुझे एप्पल खान दो। और अरे ओ भाई ये तो पूरा हील हो गया।
ये कह रहा है ये?
और भाई इसके भाई बंदे क्यों मार रहे हैं मुझे जो हाथ से निकल रहे हैं इसके? रुक जा भाई, इसको पास से जाके मारना पड़ेगा।
और
और भाई भाई ये
भाई वो तो उड़ रहे हैं।
यार ये कूद क्यों रहा है
क्या है?
अबे कूदा
ये?
अरे भागो
कूदा कूदा, भागो भागो
भागो वहां
भागो भागो भागो।
भागो भागो।
से, भागो।
अरे बच गए राजीव।
ओ नहीं ये क्या हुआ भाई? लगता है पागल हो गया भाई।
भाई ये बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबल है यार ये।
भाई भाई रुक जाओ भाई, बहुत गंदा अटैक कर रहा है ये।
और यार इसके बच्चे लोग क्या कर रहे हैं यार ये?
भाई इसके बच्चों को मारो। ओ भाई ये कैसे कूदा ये इतना खतरनाक? रुक जा भाई, ये पागल हो चुका है। अरे बचाओ मुझे थोड़ा। रुक जाओ, एप्पल खाना पड़ेगा तभी जाके बच पाऊंगा मैं। इसको मारो यार, जल्दी जल्दी मारो इसको। भाई खत्म हो ही रहा है ये।
गया गया भाई, मत खत्म।
भाई क्या बात है, क्या था ये राक्षस?
भाई मर गया मर गया।
ओ भाई इसके चेलों को मारो। नहीं ये कुछ कर नहीं रहा है वैसे, हमारे काम ही आएंगे, इनको बंदी बना लेंगे हम लोग। लेकिन इसने पूरा यार विलेज तबाह कर दिया।
ए इन, इन लोगों को पकड़ो भाई, इन लोगों से मेरा घर बनवाओ।
भाई इनको, हाँ इनको पकड़ो यार, जिंदा मत छोड़ो इनको यार। ये तो मेरे प्लान में भी नहीं था। खैर कोई बात नहीं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और एक मिलियन जल्दी करवा दो यार, और ये वीडियो का लाइक भी कंप्लीट कर दो। लाइक हमारा आखिरी में रहता है, बताओ। लाइक है थर्टी फाइव थाउजेंड। भाई ये कौन मार रहा है मुझे? भाई मार मत। चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पागल हो गए लोग।